डियर स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा लेक्चर है वो है हरित गृह प्रभाव एवं भूमंडलीय तापन, जो आपकी book ecology and environment biology से है। ये जो टॉपिक है ये वर्तमान परिदृश्य में पर्यावरण से जुड़े हुए मुद्दों से बहुत ज़्यादा मेल खाता है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आपके सिलेबस में ग्रीन हाउस प्रभाव को पढ़ाने से पहले मैं इसके कुछ बेसिक नॉलेज आपको देना चाहूँगा कि ये टर्म कहाँ से आया, ये नाम क्यों दिया गया ग्रीन हाउस, ग्रीन हाउस होता क्या है, इसकी उत्पत्ति कैसे हुई, इसमें कौन-कौन से ऐसे कारक हैं जो इसको उत्पन्न करने के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। जैसे मानव ने उद्विकास के दौरान अग्नि को उत्पन्न किया, अग्नि के बारे में खोज की, तो उससे वातावरण में विभिन्न प्रकार की गैसों का कंसंट्रेशन, सांद्रण बढ़ गया। उनमें से एक प्रमुख गैस है CO2, carbon dioxide. CO2 पृथ्वी के पर्यावरण हेतु एक उपयोगी गैस है, परंतु इसकी मात्रा मानव जाति के स्रोतों से बहुत ज़्यादा बढ़ गई। पृथ्वी के तापीय संतुलन को इसने असंतुलित कर पृथ्वी के तापमान को बढ़ा दिया, जिससे व्यापक व हानिकारक प्रभाव होने की संभावना हो गई। CO2 तथा कुछ अन्य गैसों के कारण पृथ्वी के तापीय असंतुलन का बढ़ना तथा तापमान में वृद्धि होना ही ग्रीन हाउस प्रभाव कहलाता है। इन गैसों के द्वारा पृथ्वी का जो तापमान बढ़ गया है उसे हम ग्रीन हाउस प्रभाव कह देते हैं। यहाँ समझना यह है कि ग्रीन हाउस होते क्या हैं। तो मैं आपको एक स्लाइड के द्वारा ये बता देता हूँ। यहाँ पे ये आपके सामने एक डायग्राम दिखाया गया है। Here is one image of normal look greenhouse. In this type of house, some plant are cultivated where normal temperature is not enough for cultivated plant. ठंडे प्रदेशों में तापमान एक सीमाकारी कारक के रूप में पादपों की वृद्धि को प्रभावित करता है। जहाँ पे टेम्परेचर बहुत कम होता है, जिन कंट्रीज़ में टेम्परेचर कम होता है वहाँ पे पौधों के लिए तापमान को नियत बनाए रखने के लिए एक ऐसे कह सकते हैं चैम्बर, एक ऐसे हाउस का निर्माण किया जाता है जो ग्लास से बना होता है। सूर्य के प्रकाश से कांच के घर के अंदर की वायु व जमीन गर्म हो जाती है और कांच के घर के न होते हुए भी सूर्य उतना ही तापन करता था, परंतु यह गर्म हवा ऊपर उठकर ठंडी हवा को जगह दे देती है, परंतु कांच घर में हवा के ऊपर उठने की जगह न होने के कारण, वायु संचरण के अभाव होने के कारण यह गर्मी तीव्रता से हवासित नहीं होती। इस तरह बाहर व अंदर की गर्मी या तापमान में बड़ा अंतर आ जाता है। ये जो कांच का घर आपको दिखाया जा रहा है, जब इसमें सूर्य की किरणें पड़ती हैं तो सूर्य की किरणें नीचे पृथ्वी पर जाएँगी, टकराएँगी, इसके धरातल से टकराएँगी और वापस ऊपर की ओर आएँगी तो वो उसको पार नहीं कर पाएँगी और अंदर का जो वातावरण होगा, अंदर की जो वायु होगी वो गर्म हो जाएगी वरन बाहर की वायु की तुलना में। तो बाहर के और ग्रीन हाउस जो कांच का घर है उसके अंदर के तापमान में काफ़ी अंतर हमको देखने को मिलेगा। इसके कारण वहाँ का तापमान थोड़ा सा बढ़ जाएगा, जो कि पौधों के लिए अनुकूल होता है। इस तरह कांच के बंद घर में बाहर की तुलना में तापमान की वृद्धि दर्ज किए जाने के इस प्रभाव को ही ग्रीन हाउस इफेक्ट कहते हैं। ये तो थी एक छोटे से चैम्बर की बात। यही बात हम पृथ्वी के लिए कर रहे हैं। वर्तमान में मानव की विभिन्न गतिविधियों के कारण, औद्योगिक विकास के कारण, विभिन्न प्रकार के वाहनों के कारण, जंगलों की कटाई के कारण और जनसंख्या वृद्धि के कारण इतनी ज़्यादा ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन किया जा रहा है, जो ऊपर जाके एक तरह से ग्रीन हाउस का निर्माण कर रही हैं, एक तरह से ऊपर एक आवरण बना रही हैं। कहाँ हमारे जो वायुमंडल है उसके ऊपर एक आवरण बना लेती हैं। जैसे ही उसमें से प्रकाश की किरणें धरातल पर, पृथ्वी के धरातल पर पड़ती हैं और धरातल से टकराने के बाद जब वायुमंडल में ऊपर जाती हैं तो ये ग्रीन हाउस का आवरण जो ऊपर बना हुआ है वो उनको वायुमंडल से बाहर नहीं जाने देता, जिससे कि पृथ्वी का जो तापमान है वो बढ़ जाता है। इसे ही हम ग्रीन हाउस प्रभाव कहते हैं। इसी के द्वारा धीरे धीरे पृथ्वी का तापमान ओवरऑल बढ़ता जा रहा है, जो कि ग्लोबल वार्मिंग का मुख्य कारण माना जाता है। तो इस डायग्राम में मैंने आपको ये बताया था कि किस प्रकार एक ग्रीन हाउस जो होता है वो ठंडे प्रदेशों में पौधे के उत्पन्न करने के लिए, पौधों की ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। दूसरे डायग्राम में देखो, एक डायग्राम बताया गया है इसमें। <clears throat> यहाँ पे ये सन की लाइट यहाँ पे आएँगी ग्रीन हाउस के अंदर, यहाँ पर टकराने के बाद वो ऊपर बाहर नहीं निकल पाएँगी, जिससे इसका जो टेम्परेचर होगा वो बढ़ जाएगा। सेम प्रोसेस यहाँ पे अर्थ पे हो रहा है। अर्थ की बात करें, ये जो अर्थ के ऊपर ये ग्रीन हाउस का एक गैसों का आवरण बन गया, मानव की एक्टिविटीज़ की वजह से बहुत सारी गैसों ने ऊपर की ओर एक ऊपर की ओर आवरण बना लिया। जैसे ही पृथ्वी से सूर्य की किरणें यहाँ पे आई तो वो उससे टकरा के बाहर नहीं जा पाई, वो अर्थ के ऊपर ही रह गई, जिससे उसका टेम्परेचर बढ़ गया। इसी को हमने ग्रीन हाउस फिनोमेना कह दिया। तो इस डायग्राम में आप देख सकते हैं दोनों के ग्रीन हाउस इफेक्ट जो है वो क्यों नाम दिया गया है।
A greenhouse is a building made by glass sheet where plants are cultivated. In briefly, a greenhouse is a structure with a glass or plastic roof and glass or a plastic walls. When the sun rays reflect on the glass, then the house gathered heat by radiation and the house keep remain hot because the glass block the sun rays. यही अभी मैंने बताया था आपको। अब हम देखते हैं ऐसी कौन-कौन सी गैसें हैं जो हरित गृह प्रभाव के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं, उनका प्रभाव कितना होता है। जैसे इसमें बताया गया है CO2, ozone and methane. These are the main greenhouse gases which are responsible for the global warming and greenhouse effect. अब हम देखते हैं main causes of greenhouse effect. Greenhouse जो प्रभाव हुआ है उसके मुख्य कारण क्या है, क्या कारण है कि उनकी वजह से। सबसे पहले हम नेचुरल कारणों को माने तो नेचुरल कारणों में से बहुत ही कम आपको देखने को मिलेंगे। मुख्य रूप से मानव जनित कारण है। नेचुरल कारणों में माना जाता है कि अत्यधिक दीर्घ अवधि के तापमान वृद्धि के चक्र चलते हैं, जिनके कारण पृथ्वी में आइस एज आता है, कभी पृथ्वी गर्म होने लगती है। प्राकृतिक रूप से तापमान का कारण सोलर वेरिएशन है, परंतु हरित गृह प्रभाव प्राकृतिक रूप से सौर भिन्नताओं से बड़े तापमान में मीथेन उत्पादन करने वाले ज्वालामुखी विस्फोटों के कारण उत्पन्न होते हैं, जो कि बहुत ही कम मात्रा में इनको प्रभावित करते हैं। मानव जनित कारणों में सबसे मुख्य कारण है बर्निंग ऑफ फॉसिल फ्यूल्स, जीवाश्म ईंधन का दहन। कोयला, पेट्रोलियम उत्पादन जीवाश्म ईंधन कहलाते हैं। इनके जलने से सी ओ टू गैस उत्पन्न होगी, जो कि मानव जनित हरित गृह प्रभाव का प्रमुख कारण है। कोयले का व्यापक स्तर पर उपयोग थर्मल पावर तथा धातु अयस्क पिघलाने की भट्टियों में होता है। भट्टियों में यदि विद्युत का उपयोग किया जाता है तो इसका आशय यह नहीं कि इससे कार्बन इमिशन पर प्रभाव नहीं पड़ेगा। यह विद्युत तापीय विद्युत हो सकती है, जिसे बनाने में भी कोयला जलता है। इस तरह कैसे भी उपयोग हो, वहाँ पर प्रदूषण और कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन ज़रूर आवश्यक रूप से हो रहा है। लकड़ी का दहन हो सकता है, डिफॉरेस्टेशन हो सकता है, पेड़ों की कटाई बहुत बड़े लेवल पे हो रही है। जितनी जनसंख्या बढ़ी उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए विभिन्न प्रकार के वानस्पतिक उत्पादों का अत्यधिक से अत्यधिक दोहन किया जा रहा है, जिससे कि पेड़ों की कटाई हो रही है, डिफॉरेस्टेशन हो रहा है। पशुपालन व कृषि गतिविधियाँ, पशुओं के आंत्र में पाचन की गतिविधि से मीथेन उत्पन्न होती है। वनस्पति प्रकृति के व्यर्थ के सड़ने से भी यह गैस बनती है। वातावरण में मीथेन की मात्रा अत्यल्प होती है, परंतु इसका बढ़ना इसलिए घातक है क्योंकि सी ओ टू की तुलना में 21 गुना अधिक हरित गृह प्रभाव दर्शाती है।
तो मीथेन भी एक मुख्य ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट में माना जाता है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन का उपयोग प्रमुखतः शीतलन व एयरोसोल में किया जाता है। इसे सबसे पहले रेफ्रिजरेटर में उपयोग किया जाता था, लेकिन वर्तमान में इसे बैन कर दिया गया है सीएफसी को। ये गैसें प्रकृति में नहीं पाई जाती, परंतु पूर्णतः मानव जनित गतिविधियों के कारण उत्पन्न होती हैं। अतः ये ग्रीन हाउस गैसेस इनको माना जाता है। तो मुख्य लक्षणों में हम देखें, increasing in population, burning fuel, industrial carbon dioxide production, nuclear reactor, in concentration urbanisation, ये सारी एक्टिविटीज़ ग्रीन हाउस प्रभाव को लीड करती हैं। ग्रीन हाउस प्रभावों में CO2 की जो भूमिका है वो मुख्य रूप से मानी जाती है, क्योंकि CO2 की जो मात्रा है वो बहुत ज़्यादा एमिटेड हो रही है हमारी मानव की गतिविधियों के कारण। इसी के कारण हरित गृह प्रभाव के परिणाम स्वरूप स्थानीय न होकर व्यापक व भूमंडलीय होते हैं। ऐसा नहीं है कि जो ग्रीन हाउस इफेक्ट हो रहा है उसका प्रभाव पृथ्वी के कुछ विशेष एरियाओं में दिखाई दे रहा हो, इसका पूरी पृथ्वी प्रभावित होती है। तो हरितगृह प्रभाव का प्रमुख जो परिणाम दिखाई देता है हमको ग्लोबल वार्मिंग के रूप में दिखाई देता है। स्थापन अनेक अन्य चक्र व संतुलन प्रभावित होते हैं। CO2 व अन्य हरितगृह गैसों की सतह में वृद्धि से कम तरंगदैर्ध्य की इंफ्रारेडों के अवशोषण की मात्रा वायुमंडल में बढ़ रही है तथा पहले की तुलना में बाहर आने वाले विकिरण घटे हैं, जिससे पृथ्वी के औसत तापमान में वृद्धि हुई है। एक अनुमान के अनुसार पिछली शताब्दी में 0.74 परसेंट, सॉरी हम ये कहेंगे कि plus minus point one eight degree centigrade का टेम्परेचर फ्लक्चुएशन हमको देखने को मिला है, जो इसी ग्रीन हाउस इफेक्ट के कारण हमको दिखाई देता है। तो हम देख सकते हैं कि मानव की गतिविधियों की वजह से किस प्रकार से हमारा वातावरण प्रभावित हुआ है। ये दो बड़े-बड़े ऐसे कारण हैं जिनसे कि हमारे वातावरण को बहुत ज़्यादा क्षति पहुंची है। आज के लेक्चर में बस इतना ही, धन्यवाद।